Assalamu alaikum everyone. So in this video we are going to do disseminated intravascular coagulation, ठीक है। अब disseminated intravascular coagulation की बात करें ना तो इसमें बेसिकली क्या होता है ना कि हमारे पास एबनॉर्मल एक्टिवेशन होती है coagulation sequence leading to formation of the microthrombi throughout the microvasculature, ठीक है। क्या होता है कि हमारे पास जो क्लॉटिंग coagulation सीक्वेंस होता है ना वो भी एक्टिवेट हो जाता है। अल्टीमेटली हमारे पास जो माइक्रोवास्कुलेचर होता है ना उसमें हमारे पास माइक्रोथ्रोम्बाई बनना शुरू हो जाते हैं, छोटी छोटी वेसल्स में थ्रोम्बस बनना शुरू हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा अच्छा उससे क्या होता है ना हमारे पास प्लेटलेट भी कम हो जाता है, फिब्रिन भी कम हो जाता है और सही है, और हमारे पास क्लॉटिंग फैक्टर्स भी कमी हो जाती है उनकी, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास फिब्रिनोलिटिक एक्टिविटी भी इंक्रीज़ हो जाती है, ठीक है, लीडिंग टू हेमोरेज ब्लीडिंग, ठीक है। तो हमारे पास जो ब्लीडिंग और थ्रोम्बोसिस होती है ना वो स्पॉन्टेनियसली हो रही होती है, दोनों चीज़ें एक साथ हो रही होती हैं, ठीक है। अब इसकी हम कॉजेज़ की अगर हम बात करें ना डीआईसी की, तो इसमें हमारे पास सेप्सिस हो सकता है, कोई ट्रॉमा हो सकता है, ऑब ऑब्स ऑब्स हिस्ट्री जैसे कि प्लेसेंटल एब्रप्शन हो गई है, ठीक है, या हमारे पास प्री एक्लेम्पसिया वगैरह है, सेप्टिक एबॉर्शन है, ठीक है। इसके अलावा सवेयर लिवर फेलियर है, या पेशेंट जो है वो स्नेक बाइट हो गई है, या ए बी ओ इनकम्पैटिबिलिटी है, ठीक है। मेलिग्नेंसी में हमारे पास जो सॉलिड ऑर्गन्स होते हैं उनकी मेलिग्नेंसी हो सकती है, ठीक है, या हमारे पास कोई ल्यूकीमिया तो वो हमारे पास डीआईसी कॉज कर सकती हैं, ठीक है। अब इसके क्लिनिकल फीचर्स में क्या होगा, आपका ब्लीडिंग टाइम भी ज़्यादा होगा, ठीक है। इसके अलावा आपका ए पी टी टी और पी टी दोनों डिरेंज्ड होंगे, ठीक है, दोनों ज़्यादा होंगे, ठीक है। और इसके अलावा आपके प्लेटलेट का लेवल जो होगा वो हमारे पास कम होगा, ठीक है। और जो एंड ऑर्गन है ना उनमें इन्फार्क्शन होना शुरू हो जाएंगे क्योंकि ऑब्वियसली वहाँ पे ब्लड सप्लाई नहीं आ रहा है, ठीक है। तो अब क्या होगा कि मैंने आपको बता दिया प्लेटलेट कम है, ठीक है, तो अल्टीमेटली ब्लीडिंग होना शुरू हो जाएगी। आपका ब्लीडिंग टाइम ज़्यादा है, आपका ए पी टी टी ज़्यादा है, आपका पीटी ज़्यादा है, आपका जो है फिब्रिन डिग्रेडेटेड जो प्रोडक्ट्स हैं ना उनका लेवल ज़्यादा है, ठीक है, और डी डाइमर्स का लेवल भी ज़्यादा होता है, ठीक है। एक एफ एफ डी पी ज़्यादा है, फिब्रिन डिग्रेडेशन प्रोडक्ट, और एक डी डाइमर्स का लेवल ज़्यादा है, ठीक है। अब इसमें हमारे पास जैसे कि हीमोफीलिया में हम I S T H score कर रहे थे ना, तो इसमें भी हम लोग I S T H scoring करते हैं फॉर सेवेरिटी, ठीक है। अब प्लेटलेट का काउंट ना हमारे पास अगर हंड्रेड से ज़्यादा होगा तो उसको हम ज़ीरो स्कोर देंगे, हंड्रेड से कम तो उसको वन स्कोर देंगे, और फिफ्टी से कम तो उसको हम टू स्कोर देंगे, ठीक है। फिब्रिन डिग्रेडेशन प्रोडक्ट अगर हमारे पास इंक्रीज़ नहीं होते तो ज़ीरो, अगर मॉडरेटली इंक्रीज़ होते हैं तो वन, और अगर सवेयरली इंक्रीज़ होते हैं तो टू, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास पीटी का लेवल, पीटी का लेवल अगर हमारे पास थ्री सेकेंड्स से कम है तो ज़ीरो, थ्री सेकेंड से लेकर सिक्स सेकेंड के बीच में है तो हमारे पास वन, और सिक्स सेकेंड से ज़्यादा है तो टू, ठीक है। इसके अलावा फिब्रिनोजन का लेवल अगर वो हमारे पास वन ग्राम्स पर लीटर से ज़्यादा है तो ज़ीरो, वन प्राइम वन ग्राम पर लीटर से कम है तो वन, ठीक है। अब इसके बाद हमारे पास जब हम लोग कम्बिनेशन करते हैं ना, अगर हमारे पास ये डीआईसी का स्कोर जो है वो फाइव से ज़्यादा आ जाता है तो हम कहते हैं कि हाँ पेशेंट को डीआईसी है, ठीक है। लेकिन अगर फाइव से कम आ जाता है, ठीक है, तो हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग दो दिन तक मॉनिटर करते हैं पेशेंट को कि ऑब्वियसली हमें डीआईसी का ख़तरा होता है, जब हमारे शक शुबात ख़त्म हो जाते हैं फिर उसको हम घर भेज देते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग ट्रीटमेंट की बात करते हैं ना, तो ट्रीटमेंट में यही होता है कि सबसे पहले आपने अंडरलाइनिंग कॉज को ठीक करना है। जैसे अब पेशेंट सेप्सिस पे जा रहा है तो आपने एंटीबायोटिक स्टार्ट करा देनी है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक। कोई ट्रॉमा है तो आपने ट्रॉमा को जो है ना वो ब्लीडिंग स्टॉप करवानी है, ठीक है। इसके अलावा आपका कोई स्नेक बाइट है तो स्नेक बाइट की मैनेजमेंट करवानी है, एबो एबीओ इनकम्पैटिबिलिटी है तो उसकी मैनेजमेंट करवानी है, लिवर फेलियर का पेशेंट है तो लिवर फेलियर की मैनेजमेंट करवानी है, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास सपोर्टिव ट्रीटमेंट होती है ना, एक तो हम लोग इसमें क्रायो प्रेसिपिटेट दे देते हैं, फ्रेश फ्रोज़न प्लाज्मा दे देते हैं, प्लेटलेट दे देते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम लोग लो डोज हेपरिन दे देते हैं ताकि हमारे पास जो थ्रोम्बस बन रहा था ना वो ना बने, ठीक है। और इसके अलावा हम लोग ऑक्सीजन दे देते हैं, आईवी फ्लूइड दे देते हैं, ब्लड प्रेशर को मेंटेन करते हैं और रीनल परफ्यूजन जो होते हैं वो हम मेंटेन रखते हैं, ठीक है। That's it. अच्छा, इसमें बस ये एक चीज़ रह गई है, ये ऑब्वियसली सारे टॉपिक्स हम लोगों ने कवर कर लिए हैं, ठीक है। वीडियोस अपलोड हो चुकी होंगी इंशाल्लाह, ठीक है। तो अब आपको सिर्फ मैं टेबल से बता देता हूँ। देखो जो हमारे पास थ्रोम्बोसाइटोपिनिया परपरा होता है ना, तो उसमें प्लेटलेट का काउंट जो होता है वो कम हो जाता है। जो हमारे पास बाकी सारी चीज़ें होती हैं, हाँ प्लेटलेट का काउंट कम है, ब्लीडिंग ज़्यादा हो गई है, बाकी दो पीटी एपीटीटी नॉर्मल है, ठीक है। फिर हीमोफीलिया में हमारे पास बाकी सारी चीज़ें नॉर्मल होती हैं, सिर्फ एपीटीटी ज़्यादा हो चुका होता है। वॉन विलेब्रांड फैक्टर डिजीज़ में हमारे पास जो है वो ब्लीडिंग टाइम जो होती है वो ज़्यादा हो जाती है और हमारे पास पीटी जो होता है वो एपीटीटी इंक्रीज़ होता है। डीआईसी में हमारे पास प्लेटलेट का काउंट कम होता है और बाकी सारी चीज़ें जो होती हैं वो ज़्यादा हो चुकी होती हैं। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर।